ए, क्या बदतमीजी है ये?
पाँच मई को रिलीज हुई फिल्म kerala story में आखिर कितनी सच्चाई है जिसे लेकर बैन की मांग होने लगी। इस वीडियो में बात करेंगे why the Kerala Story is banned. जब कोई डायरेक्टर ऐसी फिल्में बनाते हैं तो वो स्टोरी लाइन और सिनेमैटिक सीन ख्याल में रखना ज़रूरी है। kashmir files बनाने के बाद ऐसी फिल्में बनना आम है जहां मेकर्स यह दावा करते हैं कि यह कहानी केरल में हिंदू और क्रिश्चियन महिलाओं की धर्म परिवर्तन की है, जहां लड़कियों को लव जिहाद के मामले में I S I संगठन भेजे जाने के दावे की सच्चाई दिखाती है। This films came under fire as it is claimed that thirty two thousand girls from the state went missing, जिनके बॉडी सीरिया के रेगिस्तान में दफन हो गए हैं। वो पॉइंट जिस वजह से यह फिल्म एक कंट्रोवर्सी का सामना कर रही है। Point number one, agenda. इस फिल्म को एक प्रोपगेंडा बताया जा रहा है जहां किसी एक कम्युनिटी से दूसरे कम्युनिटी की तुलना की जाती है। इस फिल्म के निर्माता विपुल शाह ने इसके रिसर्च को लेकर बताया है कि हमने सिर्फ सच दिखाया, अगर आप इसको एजेंडा कहते हैं तो ये आपकी मर्जी है। पॉइंट नंबर टू, इस फिल्म में दिखाया गया है कि बत्तीस हज़ार लड़कियों का धर्मांतरण हुआ जिसे एक संगठन में शामिल किया गया। इसके फैक्ट्स को लेकर भी यह फिल्म एक दायरे में सिमट रही। पॉइंट नंबर तीन, comparison to Kerala files. Vivek Agnihotri की फिल्म the kashmir files की तुलना की जा रही है जहां किसी एक विचारधाराओं को दिखाया गया है। The films have no data. Point number four, try to defame Kerala. लोगों का यह भी मानना है कि ऐसी फिल्में एक नफरत के बीज बोने का काम करती है, बल्कि स्टेट को भी बदनाम करने की कोशिश करती है। तो इसके मेकर्स का कहना है कि फिल्म में एक एक बात सबूत के आधार पर जोड़ी गई है। ये फिल्म केरला की चार महिलाओं के मैनिपुलेटिव कवरेज की कहानी को बयां करती है। इस फिल्म के फैक्ट्स को प्रूफ करने वाले को प्राइज देने की बात की जा रही है। जब भी ऐसे सेंसिटिव मुद्दों पर फिल्म बनती है तो सोसाइटी में उनका इम्पैक्ट और लोगों के नज़रियों को बदलने की कोशिश भी जरूर करती है। इस फिल्म के कई ऐसे वीक पॉइंट भी हैं जहां यह फिल्म फैक्ट के बजाय कम्युनिटी पर भी टारगेट करती है। वेल what happen, यह देखते हैं आपकी इस फिल्म को लेकर क्या राय है। अपनी राय हमें कमेंट कर जरूर दें।